वंदे Purushottam. आलोचना प्रसंग प्रथम खंड से 25 मार्च सन 1941 की श्री श्री THAKUR ji से वार्तालाप। श्री श्री THAKUR ji निवृत्त निवास पवना केंद्र सत्संग में केष्टोदा, भट्टाचार्य, सतेंदा, साहित्य शास्त्री आदि के साथ विभिन्न विषयों पर आलोचना कर रहे थे। आहार के विषय में श्री श्री ठाकुर ने कहा, भात सान कर माँ जो आप लोगों को हाथों हाथ कौर बनाकर देती थीं, उतना कम खाने पर भी आप लोग बहुत स्वस्थ थे। कितना काम कर लेते थे। पहले की तरह आजकल काम नहीं होता है। उस समय रात में भी खूब जोर शोर से काम होता था। संध्या के पहले ही रोशनी जलाई जाती थी। रोशनी जलाकर सारी रात काम चलता रहता था। उस समय आप लोगों को दिन रात का कोई ज्ञान नहीं रहता था। भूत की तरह मेहनत करते थे। भोजन भी तो बहुत थोड़ा मिलता था। इसलिए मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि दिल में यदि इष्ट के लिए नशा तथा संवेग रहे तो अल्प आहार में भी मनुष्य का काम चल सकता है और उसमें वह स्वस्थ और कर्मठ रहता है। यदि वैसा नशा कम रहता है, यदि मन भोग की दिशा में जाता है, उसी समय भोग का उपकरण चाहे जितना बढ़े, कुछ भी शरीर में नहीं लगता है। प्रकृत पुष्टि संचार नहीं करता है। प्रत्युत आलस्य, अवसाद, रोग बलाए ही बढ़ते रहते हैं। जो जितना ही प्रत्याशाहीन है, सुनिष्ठ और कर्मोन्नत है, वह उतना ही सुखी होता है। जिन्हें प्रत्याशा नहीं है, वे थोड़ा बहुत पाकर भी खूब खुश रहते हैं। नहीं पाने पर भी कोई अफसोस नहीं रहता है। किंतु जो प्रत्याशा पीड़ित हैं, वे किसी में भी संतुष्ट नहीं हो सकते, इसलिए उन्हें सुख प्राप्त नहीं होता है। पाने की प्रत्याशा रखने के बजाय देने की आकांक्षा रखना प्रत्युत अच्छा है। उससे मनुष्य की योग्यता बढ़ती है, प्राप्ति भी सहज हो जाती है। पहले लोग एक दूसरे की सेवा देने के आग्रह से घूमते फिरते थे। किसी व्यक्ति के कपड़े यदि कोई मैले देखते थे तो उन्हें साफ कर देते थे। जिसका कपड़ा रहता था उसे कुछ पता ही नहीं चलता था। आश्रम के कोई यात्री स्टीमर घाट पर उतरते थे तो उनके माल को ढोकर लाने के लिए सत्संगियों के बीच आपस में होड़ मच जाती थी। कोई बीमार पड़ता था तो उसकी खबर लेने के लिए इतने लोगों की भीड़ हो जाती थी कि उसे रोकने के लिए नोटिस देनी पड़ती थी। मैं उस समय किसी की सेवा नहीं लेता था, प्रत्युत सभी के लिए जहाँ तक संभव होता था अपने हाथों से करता था। किंतु अनेक व्यक्ति सेवा करने के आग्रह से चक्कर काटते थे।
यदि उन्हें कोई ऐसा मौका नहीं मिलता था तो वे क्षुब्ध हो जाते थे, रोना धोना आरंभ कर देते थे। इच्छा नहीं रहने पर भी ऐसी परिस्थिति में किसी किसी क्षेत्र में मुझे सहमति देनी पड़ती थी। बाद में जब बीमार पड़ गया तो दूसरे की सेवा लेने को बाध्य हुआ। उस समय से ही यह चालू हो गया। मैं तो पहले यह समझ ही नहीं पाता था कि दूसरे की सेवा लेने का मुझे भी कोई प्रयोजन है। श्री श्री ठाकुर दीप्त आवेग से कहने लगे, कहने का सारांश यह है कि तुम लोगों में से कुछ व्यक्ति भी ठीक हो जाएँ तो उनसे ही काम बनेगा। कन्विक्शन विश्वास ही बड़ी चीज़ है और यह कोई कठिन बात नहीं है। इसी क्षण में ही मॉरलिटी नैतिकता की मोड़ घुमा देना, यस हाँ बोलना, चाल चलन और कथनी करनी उसी अनुसार होना, सफरिंग दुख कष्ट के लिए प्रस्तुत रहना, इतने में ही काम चला जा सकता है। ऐसा कन्विक्शन विश्वास रहना चाहिए कि यदि कोई शरीर को टुकड़े टुकड़े भी कर डाले तो वे टुकड़े आयन लहक आयन लहक कहते रहेंगे। उनकी आँखें चमक रही थीं, चेहरे पर आनंद की दिव्य ज्योति थी और थी स्वर में तीव्र प्रेरणा की तड़ित दीपना। वे अपूर्व भंगिमा में बातें करते हुए कहने लगे, लोग मुझे अवतार कहते हैं, यह मुझे पसंद नहीं। मुझे अवतार कहना उसी दिन तुम लोगों को शोभा देगा जिस दिन तुम सभी पूर्ण रूपेण बाल के सिरे से लेकर पांव के अंगूठे तक अवतार बन जाओगे। रामकृष्ण ठाकुर, चैतन्य देव आदि को जो अवतार कहते हैं, मैं समझता हूं कि वे ऐसा कहकर उन्हें टांट ठट्ठा कर रहे हैं। उनकी स्वार्थ प्रतिष्ठा के लिए बिना कुछ किए उनके इप्सित पथ पर न चलकर उल्टे पथ पर चलते हुए केवल मुंह से उन्हें अवतार कहते हैं। आजकल के रसगुल्लों की तरह अवतार शब्द चालू हो गया है, उसकी मर्यादा कम गई है। पहले का रसगुल्ला तो तुमने खाया नहीं है, इसलिए मैं अवतार शब्द यूज व्यवहार करने के बजाय प्रिय परम कहता हूँ, उसमें आत्मीयता का बोध है। यदि कोई मीटिंग सभा में खड़ा होकर इष्ट के विषय में बोले, तुम मेरे हो, तुम मेरे हो, तुम मेरे हो, ऐसी उक्ति हजार हजार लोगों के हृदय को स्पर्श कर आकुल बना दे सकती है। श्री श्री ठाकुर ने बातें करते हुए कहा, चाहे कोई जिस धर्म का धर्मावलंबी क्यों न हो, यदि उसके वंश में प्रतिलोम सम्मिश्रण नहीं हुआ हो तो उसकी वंशानुक्रमिक जीविका अभ्यास आचार व्यवहार के अनुसार उसका वर्ण निरूपण करण वर्णाश्रम की विधि के अनुसार उसे परिचालित किया जा सकता है। वर्णाश्रम एक वैज्ञानिक विषय है, यह सार्वजनीन है। सहजात संस्कार के अनुसार समाज के वृत्त निर्वाचन, श्रेणी विन्यास एवं वैधि विवाह के द्वारा वंशानुक्रमिक वैशिष्ट्यों को धारावाहिकता में अक्षुण्ण रखकर वंश परंपरा में प्रगतिपन्न कर देना ही है इसकी मूल बात।
यदि संसार के हर समाज को उनके वैशिष्ट्य की आपूर्ति कर विधिवत रूप से सजाया जाए तो विहित अनुलोम क्रम से पारस्परिक परिणय संबंध भी कायम किया जा सकता है। पुरैमाण एक आदर्श एवं अनुलोम विवाह जिस तरह एक राष्ट्र को एक सूत्र में बाँध देते हैं, उसी प्रकार सारे संसार को भी पारस्परिक वैशिष्ट्य अनुसार संगति में संगत और एकबद्ध कर सकते हैं। परमपिता की दया से विश्व शांति का ऐसा जो मौका मिला है, यह बिल्कुल ही चरम मौका है। यदि इन बातों को दिमाग में रखकर काम में लग जाओ तो शांति आएगी ही। आलोचना प्रसंग, प्रथम खंड पेज संख्या 106, 107, 108 और 109 से। जय गुरु।